इतना टाइम हो गया है अब यह जल्दी जल्दी खाएंगे और खाएंगे भी नहीं पूरा हमको पता है और अभी आ जाएंगे लेने के लिए इनके दोस्त बस भाग जाएंगे इसे देखो है यार तो खा ले उकर तू पिट भर जाता है टाइम की वज़े से जुटे गहेंगे आप सभी आशा करते सभी बहुत अच्छे होंगे ठंडी के मौसम में है ना तो अभी हमारी हास्बेंट जा चुके हैं आपने जैसा की देखा वीडियो में ऐसे करते हैं ऐसे खाना खाते मुझे बहुत बुसाता है सच बतार है लगाई हो जाती मेरी इस चक्कर में कि थोड़ा जल्दी उचाया करो तो आराब से खाना खा दिया करो लेकिन नहीं उनको तो अपने नाइम से उठना है जब देर हो रही होगी तब उठते हैं तो इस वज़े से नहीं खाया उन्होंने खाना थोड़ा सा खाया और वो अब चा चु लगी है तो चलो चलते हैं जाते हैं इसे पाइस होगी है फिर काम जब करेंगे तक करेंगे अभी तो बहर ताइम लागम ब टाइम आठ बज़ाय बद्द पत नीचलता इब दैया मैं तो उठेगा फिर साथ बजे इसलिए मैंने जली अली वीडियो तो सुबा स्टार्ट नहीं कर पाया मतलब इस टाइम पर नहीं कर पाया तो बन गया था मेरा खाना तो मेरा तो कितनी भी देर में उठे टाइम से हो जाता है क्योंकि बहुत फास्ट काप करते हैं और चलो जा रहे हैं जली से ब्रश कर ले जाए अब मैं जा रही हूं सेब खा लेती हूं तो अब ही मैंने चाय आज में फल खाने जा रही हूं ज्यादा अच्छा रहेगा खाने में याई हूं अंकल आ गय थे दूद वाले और साथ में पानी भी भरके लिया नीचे से पीने वाला क्योंकि हम तो भार से भर के पीते हैं टंकी का पीते नहीं है बहुत गंदा होता है और आज मुझे घी भी बनाना है तो गी भी बनाते हैं थोड़ी देर में अभी इतना दूद आता है इसमें मलाई निकाल लेते हूं कि मलाई ज्यादा पसंद नहीं है और फिर दूद रखा रह जाता है ऐसे करके तो इसकी मलाई निकाल लेते हूं इसी से उसी के बना लेती हूंगी तो हो जात कैसे भिकरा पड़ाया उपर रखा हुआ था रजाई की वज़े से नीचे गिर गया रात को अभी तक हमने उठाया नहीं था आप जा रहे हैं उठाने के लिए बर्तन दुलने के लिए जाडू मेरी लग गई है पिरा हमारा मक्षन इतना सारा है अब इसका हम बनाने जा रहे ह गी हमारा गी पक रहा है दीर दीरे से अभी और पकेगा यहां पर हम आये हुए थे छट पे तो यह सैज खेल रहा था और धूप थी अच्छी खासी तो बैठे हुए थे हम लोग काफी दीर तक पॉड़ी से जाएंगे यह पंचाबी बोलता है तो समझ में नहीं आएगा आप लोग को क्या बोल रहा है तो चलते हम लोग दुकान पर यह आगए हम लोग दुकान पर इसको केंडी खानी थी जैली सॉरी जैली होती है ना तो वह ले रहे थे और अब यहां पर दही लेने आए हैं इस दुकान पर मैं बना रही हूं रोटी खाने के लिए मैं दही लेकर आ गई हूं गरम गरम रोटी बनाएंगे फिर खाएंगे तो दोस्तों यह रहा हमारा खाना अब मैं खाने जा रही हूं आप लोग भी खा लीजिए आके खाना खाके चलीगी दिछट पर टहलने के लिए तो अभी 15-20 मिनट मैं दे टहल लिया है अब जाके थोड़ा सा अराम करूंगी त्योंकि टाइम हो रहा है फिर शाम हो जाएगी फिर वही काम में लग जाना है ना तो थोड़ी दिर हम लेट लेते हैं सुबा से लेटे नही हम फिर मिलते हैं आपको तो हो चुकिए शाम और मैं उठ चुकी हूँ थोड़ा सा तो भी लिया था भर अब जा रहे हैं जाडू लगा लेते हैं थोड़ी सी चाब मत नहीं है लेकिन व्यार रोस लगाती हूं शाम को जाडू तो इस वजह से मैं जानी हूं जाड़ों लग कोई डिसाइड नहीं हुआ है हस्बैंट को फोन करेंगे तब जाके पता चलेगा क्या करना है कि अपने मन से मुझे नहीं पता चलता है मुझे क्या खाना बनाना है आज जिन मैं यहाँ पे गई थी इमने सुचा देखे कुछ सबजी मिल जाया कुछ भी और टूटपेस भी लेना था तो वो भी हमने ले लिया है और अभी लेके हम मैगी आएं तो देखते हैं क्या पता मैगी बनाएं अब कुछ पता नहीं है काइस मैं खाने जा रही हूँ ये मुरमुरे वाली पटी बड़े दिनों बात खाने जा रही हूँ पता नहीं कब खाई थी आज मुझे दिख गया और मेरा मन था खाने का तो मैं ले आई इतनी बड़ी है रेको तो जिसको जिसको चाहिए कमेंट करना जली से तो दोस्तो हमने बनाई है शाम को मैगी अभी मैगी खाने का मन था मैगी बनाई है तुम भी खाऊगे? नहीं, हम भूखे रहेंगे आज ये भूखे रहेंगे? बरत है अज ये बरत है, मंगलवार का तो ये नहीं खाएंगे और हम अकेले इतनी सारी हम अकेले खाएंगे जिसको खानी है आज और जली से हम लोगों ने खाली है मैगी और पीट भड़ चुका है, बहुत जादा टेस्टी मैगी थी, कैसी थी? बहुत बढ़ी है भड़े दिन बाद खाई हम लोग रोज नहीं खाते मैगी पता नहीं कितने दिन महीने हो गए होंगे आज बनाके खाई है तो आप वीडियो में यही पर खतम करते हैं इसा लगा वीडियो बताना और लाइक कमेंट शेयर चैनल सस्क्राइब कर लेना फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई